अगर आप सब को personal loan की जरूरत है एक लाग तक का भी amount अगर आप सब लेना चाहते हैं तो इस application से आप सब को दिये जाते हैं तो इसके अंदर कैसे आप सब को loan के लिए apply करना है कौन-कौन से documents लगेंगे कितने दीनों के लिए loan amounts दिये जाएंगे ये साड़ा information इस वीडियो के अंदर आप सब को बताने वाला हूँ अगर आप सब personal loan देना चाहते हैं तो इस वीडियो में शुरू से end तक बने रहिएगा तो चलिए बिना time waste की वीडियो सुरू करते हैं और फटा फटा आप सब को सारा detail अच्छे से बताते हैं चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो इस application की downloading की अगर बात कर ले तो इस application को 1 million से plus लोग download कर चुके हैं rating की अगर बात करे 4.2 का rating है तकरीबन 49,000 से अधीक लोग review दे चुके हैं review परना चाहें तो नीची आकर आप सब पर सकते हैं apply से पहले मैं आप सब को थोड़ा about features बताना चाहेंगे उसके बाद apply का process तो इस application से जो है आप सब को minimum यहाँ पे देखेंगे की 5000 से 1,000,000 तक का रासी जो है आप सब को provide कर आए जाएंगे 100% यहाँ पे online process होगा कोई भी paperwork आप सब के घर पे नहीं किया जाएगा 24 घंटा के अंदर आप सब के bank accounts में रासी को के डिरिट कर दिये जाएंगे interest की अगर बात करें तो यहाँ पे दिये हुआ है कि minimum 22 है maximum 28 है जो की एनम के हिसाफ से लगाए जाएंगे repayment समय की बात करें तो minimum यहाँ पे 3 months के लिए मिलेंगे और maximum यहाँ पे एक साल याने की 12 months के लिए processing fees आप सब को यहाँ पे 2 से 4% लगाए जाएंगे amount को उपर depend करेंगा कुछ example भी यहाँ पे है जैसे कि मान लिए अगर आप सब यहाँ से BCR का रासी लेते हैं 6 months के लिए अगर मिल जाता है 180 दिनों के लिए तो interest charge आप सब को यहाँ पे 1426 रुपे है processing fees आप सब को यहाँ पे 236 रुपे है GST ले करके आप सब के bank accounts में जो रासी के रिट किया जाएगा 19,764 रुपे पड़ मंत का जो EMI बनेगा 3571 रुपे का loan amount हो जाएगा आप सब का 20,000 रुपे bank account bank accounts में भेजे जाएगे 19,764 रुपे cool repayment करना होगा 21,400 26 रुपे तो यह कुछ details है अगर आप सब यहाँ से loan लेते हैं तो तो अब चलिए finally मैं आप सब को apply का process बताते हैं तो मेरा यहाँ पे install है इस application को open करेंगे open करने के बाद आप सब के सामने कुछ इस परकार से page आएगे सबसे पहले आप सब को अपना mobile number यहाँ फिल करना होगा verify लिखा हुआ है इस वाले पे click करेंगे तो चलिए हम अपना mobile number यहाँ पे fill करते ही और verify वाले पे click करेंगे जैसे ही आप सब यहाँ verify वाले पे click करेंगे तो आप सब के mobile नंबर पे एक OTP आएगा जो यहाँ पे automatically fill कर लिया जाएगा बस आप सब को submit वाले पे click करना होगा नहीं feel होता है तो आप सब क्या करेंगे यहाँ पे अपने से fill कर लेंगे और submit वाले पे click कर देंगे उसके बाद आप सब के सामने कोछ इस परकार से पेज आएगा यहाँ पे grant permission मांगा जाएगा तो grant permission वाले पे click करके जो भी permission आएगा यहाँ पे allow करेंगे उसके बाद आप सब के सामने कोछ इस परकार से पेज आएगे तो यहाँ पे अब आप सब को अपना first name जो है यहाँ पे fill करना है एक email id आप सब को यहाँ पे pay loan का अगर अब सब यहाँ पे गोर्ड़ लोन लेना चाहते हैं तो यहाँ पे गड्र लोन का भी option है जिसम i apply now वाले पे click करके apply करके ले सकते हैं या फिर आफ आप सब business लोन लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सब को business connu Contra वी सकते हैं है अगर आप सब को पर्ट की जरुवत है तो लाई नवाले पर किल्क करेंगे जैसे ही आप सब इस वाले के उप़र ले यह नेक्सट पेज़ को उपर ले कर जाएगाए जैसे कि मेरा यहां पे देखिंगे घ्ly personal detail fill करना है तो सबसे पहले लिखा हुआ है your pen तो जो आफ सब का pen number है उस pen number को आफ सब को यहाँ पे fill करना है एक email id आफ सब को यहाँ पे fill करने होंगे उसके बाद जो pen card पर date of birth है वही date of birth को आफ सब को यहाँ पे fill करना है pin code अपना यहाँ बाद ऋफिल करेंगे उसके बाद डिंडर को यहां पर सेलेक्ट कर लेंगे कि आप सब मेल है या फीमेल है आप सब महिला है तो इसGood करेंगे इसल को इसे नेक्स्थ खducते हैं इसी होले करेंगे तो छलिए हम फड़ा-फट इस इसके को है उपन होगा तो मेरा यहां पर अभी देखेंगे कि लोडिंग में हैं नेक्स्ट पेज यहां पर ओपन होगा तो आप सब के सामने नेक्स्ट पेज कुछ इस परकार से आएंगे उसके बाद जो है काईज आप सब को कॉंग्राशुलेशन लिख करके आ जाएगा कुछ लोन ओफर आप सब को यहां पर एवलेवल कराया जाएंगे तो जितना आप सब का कि रेडिटर कोड़ होगा उसी साफ से यहां पर अमाउंट आप सब को दिये जाएंगे उसके बाद सबसे पहला स्टेप में आप सब का यहां पर फील योर लॉन अप्लिकेशन हो जाएगा सेकिंड इस्टेप अभी यहां पर के वाईसी में है तो नीचे लिख हुआ है इस्टार्ट के वाईसी इस वाले पर किलिक करेंगे उसके बाद होगा यहां पर एक्सेप्ट लोन ओफर तो अभी इस्टार्ट के वाईसी है इस वाले पर किलिक करेंगे करने का बाद जोएगा यहाँ पे आप सब को KYC डोकुमेंट में यहाँ पे एक सेलफी अपलोड यूर पैन कार्ड अपलोड यूर एड्रेस प्रूफ में आप सब यहाँ पे आधार भी अपलोड कर सकते हैं और इस बॉक्स में चेक मर करके सब्मिट वाले पे किलिक कर सकते हैं तो यहाँ पे KYC आप सब का कंपलीट कर लिया जाएगा उसके बाद आप सब यहाँ पे देखेंगे कि आप सब का KYC भी कंपलीट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे आएगा accept loan offer नीचे यहाँ पे view loan offer का option मिलेगा इस वाले पे आप सब click करेंगे तो जैसे कि loan offer यहाँ पे देखेंगे 20,000 रुपए है rate of interest क्या है यहाँ पे detail में है per month EMI क्या आएगा यहाँ पे detail में है tenor यहाँ पे 6 month के लिए है और processing fee जो यहाँ पे लगेंगे यहाँ detail में दिये हुआ है PD EMI कितना लगा है यहाँ पे detail में है bank account में कितना रासी के रेट होगा 19,360 रुपए तो अगर आप सबको यह amount चाहिए तो इस box में check mark करके accept offer है इस वाले पे click कर लेंगे जैसे ही इस वाले पे click करेंगे तो अब आप सबको यहाँ पे अपना bank account set करने का option आएगा तो bank account number यहाँ डालेंगे confirm account number यहाँ डालेंगे IFSE code को यहाँ डालेंगे और next वाले पे click कर लेंगे यहाँ पे वही account number डालेंगे जिसमें आप सब amount को लेना चाहते हैं सही सही account number फिल करेंगे उसके बाद यहाँ पे आप सबको set up auto pay करना होगा जिसमें आप सब चाहे तो internet banking से या फिर आप सब अपना debit card से भी कर सकते हैं जो कि आप सब का EMI जो है automatic यहाँ से account से cut कर लिया जाएगा जिसके लिए आप सब को यहाँ पे set up auto pay करना होता है तो internet banking से या फिर debit card से आप सब को यहाँ पे कर लेना है उसके बाद आप सब को यहाँ पे congretulation का message में जाएगा आप सब के bank accounts में यहाँ पे लिखेगा कि 2 working days में पैसा transfer कर दिया जाएगा लेकिन यहाँ पे आप सब को एक से दो गंटे में ही आप सब के bank accounts में रासी को के credit कर दिया जाता है तो इस परकार से आप सब इस application से loan ले सकते हैं तो अब आप सब पूछेंगे guys के इस application का नाम क्या है तो guys तो इस application का नाम है अगर आप सब play store के उपर आ करके search करेंगे आई आई एफेल लिख करके अगर आप सब search करते हैं तो इसका logo जो फिलहाल कुछ इस परकार से दिये हुआ है इसी application से आप सब को try करना है अगर आप सब को personal loan की जरूरत है तो आप सब यहाँ पर try करके loan ले सकते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही ये वीडियो कैसा लगा comment box में जरूर बताएंगे अच्छा लगे तो इसी वीडियो को like और साथी channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर लेंगे मिलते हैं next वीडियो में new topic के साथ